नमस्कार बहुत स्वागत है एक बार फिर से जोतिश गुरु लाइव में मित्रो आज सुब़े 6 बच कर 35 मिनट पर जो प्रशन आपने हमारी लाइव इस्टिमिंग के माध्यम से साजा किये उन सभी प्रशनों का अब हम आपको जवाब देते हैं पहला प्रशन इस परशिता पडवाल ने हमसे पूछा है बहुत स्वागत है आपका और ये कह रही है कि इनकी शादी कब होगी कुछ उपाय बताईए इस परशिता आपके जन्मान का अनुसार आपकुम्ब लगन की है सुवराशी का शनी बुद्ध के साथ आपके लगन में विद्यमान है और सब्तम भाव का स्वामी जिसे हम शादी विवाह का भाव देखते हैं वहे शुक्र के साथ उच्च के शुक्र के साथ कुंडली के दूसरे भाव में हैं तो अपने से अस्टम होने के कारण वह थोड़ा सा पीडित हो गया लेकिन आपको घबराने की अवशक्ता नहीं है वर्तमान समय में गुरू में गुरू का अंतर है आने वाले समय में मैं आपको समय बताता हूँ कि इस जुलाई 2023 के बाद विवाह के योग प्रबल होंगे आपको लापकी प्राप्ती होगी विवाह के तमाम खत्म होंगे अगला प्रशन हम लेते हैं अंशुल का बहुत स्वागत है आपका अंशुल का प्रशन है कि इने पढ़ाई में इनका मन नहीं लगता गुस्सा ज़्यादा आता है कोई उपाए बताएं अंशुल देखिए आप तो लालगन के हैं बुद्धी वाले भाव में दिमाग वाले भाव में विद्या वाले भाव में सूर्य राहु और बुद्ध की युती है तो सूर्य राहु का ग्रहन यो कहीं ना कहीं अकारण आपको गुस्सा दिलाता है इस गुस्से को खत्म करने के लिए हो सके तो अपने वजन के बराबर हरा चारा या साथ अनाज आप दान करें और सवा पांच से सवा छे रती तक कशुद आप एक पन्ना पहन लीजिए बुदवार के दिन भगवान गणेश को दूरवा अरपित करिए चोटे बच्चों को लड्डू खिलाइए ये चोटा सा उपाय आपकी हर परिशानी को खत्म करेगा आगले प्रशन की और बढ़ते हैं आदित्य कुमार जहा हैं बहुत स्वागत है आपका ये कह रहे हैं मेरी सेहत कैसी रहेगी आदित्य वर्तमान समय में ग्रहों का गोचर आपकी सेहत के अनुकूल नहीं है तो सिर्फ एक छोटा सा उपाय करिए अपनी सेहत को अच्छा करने के लिए कि आप सुभे के समय भीगा हुआ अनाज जो है पक्षियों को डालिए जल का जादा सेवन करिए माथे पर हल्दी चंदन का तिलक करिए बस ये छोटा सा उपाय कर लीजिए और किसी योगे चिकित सक से आप सलाह लीजिएगा अपना इलाज जरूर कराईएगा विनोद जुड़े हैं बहुत स्वागत है आपका भीवानी से हैं कह रहें फिचर कैसा रहेगा बिजनिस कर सकता हूँ क्या देखे विनोद वरतमान समय में मैं आपको बता दूँ की सेहत की समस्या आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है ग्रहूं का गोचर आपके अनुकूल नहीं है तो अगस्त दो हजार तेईस के बाद आपकी सेहत में सुधार भी होगा भविष्चे में कुछ ना कुछ आपको लाब की प्राप्ती भी दिखाई दे रही है लेकिन अक्टूबर 2023 के बाद आप अपना व्यापार शुरू कर सकते हैं मुस्कान जुड़ियां बहुत स्वागत है आपका और ये कह रही है कि मुझे अपने करियर के बारे में जानना है कोई उपाय बताईए क्या मुझे पढ़ना चाहिए या जॉब करनी चाहिए मुस्कान देखिए आपका जन्मांग हमने ये तैयार कर लिया है और आपके जन्मांग कानुसार मैं आपको बताऊं कि इस समय आपको नौकरी अभी नहीं करनी चाहिए आगे विद्या ग्रहिन करनी चाहिए आगे पढ़ाई के और आप जरूर जाईएगा और हो सके तो आप अपने घर की उत्तर दिशा में कांच के बरतन में जल भर कर रखिए भगवान सूरे के उपास न करिए और अपने करियर को उचाईयों के और ले जाने के लिए एक सवा पांस से सवा छे रती तक कशुद पन्ना रतन जरूर पहनिएगा विजय लक्ष्मी जुडियां बहुत स्वागत है आपका ये कहरें घर से बहुत परिशान है जमीन जादात की परिशानी है कब छुटकारा मिलेगा सेथ कब ठीक होगी देगे विजय लक्ष्मी यहाँ पर आपको बतादू जो आपके घर की समस्या है वो अगस्त 2023 के बाद ही खत्म होगी रहा प्रश्न आपके कर्ज का वह इस वर्ष तो नहीं चूक पाएगा अगले वर्ष मार्च 2024 के बाद कर्ज के उतरने की स्थितियां प्रबल होंगी जब तक आप यह कर्ज ना चूके तो आप मंगलवार का विरत करिए मीठी वस्तूओं का दान करिए और सुबह के सामें एक तिल के तेल का दीपक हनुवान मंदिर में प्रजवलित करिए कही न कहीं स्थितियां आपके फेवर में जरूर आएंगी कृतिका जुडियां बहुत स्वागत है आपका और यह कह रहे हैं मुझे सरकारी नोकरी मिल सकती है क्या भविश्य कैसा रहेगा कृतिका देखिए आपका जन्मांग हम बना लेते हैं और उसी के अकोर्डिंग लिए आपको बताएंगे कि क्या योग हैं आपकी सरकारी नोकरी के देखिए यहां पर कृतिका सिंग लगन की पत्रिका और सूरिय बेहत मजबूत इस्थिती में कुंडली के भागे भाव में बुद्ध के साथ तो भाव सरकारी नोकरी तो आपकी पकी समझेए अड्मिस्टेशन डिपार्टमेंट में सरकारी नोकरी आपकी जरूर लगेगी हो सके तो आप आईएस का एक्जाम भी दीजिए कहीं ना कहीं सूरिय इतनी मजबूत इस्थिती में होने के कारण आपको लाब भी मिलेगा, मान सम्मान भी मिलेगा और आपके रुके हुए कारिया पूरे जरूर होंगे वर्तमान समय में हो सके तो आप वाइरल इंफेक्शन से बचिएगा कुंडली में बुध और राहू की स्थिती बहुत जाद आच्छी नहीं दिखाई दे रही तो ऐसे में बुध की महादशा और शनी की अंतरदशा है शनी आपर सस्टेज भी है, सिंगल अगन की आपकी पत्रिका है तो आप शनीवार की शाम पीपल के विरक्ष की जड़ में सरसों के तेल का एक दीपक जलाईए और अन्न का दान जरूर करिए सानिया सिंग्जणियां बहुत-बहुत स्वागत है आपका और ये कह रहे हैं कि भविश्य कैसा रहेगा और नीट की ये तैयारी कर रही है क्या इने करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए देखे सानिया मैं आपको बता दूँ कि आपके जन्मान करनुसार जो आप तैयारी कर रही है उसमें सफलता एक बारी में तो नहीं मुझे दिखाई देती हो सकता है ये एक्जाम आपको दुबारा देना पड़े तो उसकी सफलता के लिए आप क्या करें हो सके तो एक सवा मीटर सफेद या गुलाबी धागा लीजिए भगवान गनेश के मंतर ओम सिद्धी बुद्धी प्रदाई नमहा इस मंतर का 108 बार जाब करके उस धागे पर 27 गाठें लगाईए और अपनी बाई कलाई पर बांद लीजिए ये छोटा सा उपाय आपके कारे को सफल करेगा आजे कुमार सिंग जुड़े हैं बहुत स्वागत है आपका ये कहरे मैं जहां भी पैसा लगाता हूं फस जाता है नुकसान हो रहा है क्या किया जाए आजे सिंग आपकी जन्मांग हम यहीं बना लेते हैं अभी और इस समय देखिए इस समय आप कोई भी नया पैसा किसी भी कारिय में इन्वेस्ट ना करें सारा पैसा डूबने का योग यहां पर दिखाई दे रहा है डूबे हुए पैसे की प्राप्ती के लिए प्रदोश काल में देवी लक्ष्मी के स्री सुक्त का पाट करिए हो सके तो अनार का फल देवी लक्ष्मी को भोग लगा कर किसी कन्या को दीजिए और अपने घर की दक्षिन दिशा को भारी रखिए आने वाले समय में धीरे धीरे ही सही आपको रुके पैसे की प्राप्ती जरूर होगी किशन जुड़े हैं बहुत स्वागत है आपका और ये कह रहे हैं मेरा बिजनिस कैसा रहेगा मेरेड लाइफ कैसी रहेगी कोई उपाई बताईए किशन देखिए आपके जन्मान का नुसार यहाँ पर बिजनिस में कुछ उतार चड़ाव रहेगा इस वर्ष तो बहुत ज़्यादा उचाईयों पर आपका बिजनिस नहीं जाएगा लेकिन अगले वर्ष अगस्त दो हजार चॉबिस के बाद बिजनिस में सफलता मिलने का योग है उपाय के तोर पर अपने बिजनिस वाले स्थान पर ओम गंगन पते नमा ओम हीम श्रीम महलक्षमे नमा मंतर का जाप कमल गटे की माला से प्रते दिन आपको करना है एक लोटे में जल रखिएगा जाप के बाद इस जल का छिड़काव अपने बिजनिस स्थाल पर करिए लाब मिलेगा अमरनात कुमार जुड़े हैं हमारे साथ बहुत स्वागत है आपका और ये कह रहे हैं कि मैं नौकरी की तैयारी कर रहा हूं मुझे क्या मिल पाएगी अमरनात देखिए आपकी जन्मांक में आपकी नौकरी मिलने का प्रबल योग है सिर्फ आपको नेगिटिव विचार नकारतमक विचार अपने मन से निकालना है कि क्या मुझे नौकरी मिलेगी या नहीं भाई आपको नौकरी जरूर मिलेगी निश्चिंत रहिए मन में सकारतमक विचार रखिए काले नीले रंग के वस्तर मत पहनिए और वीरवार यानि कि ब्रहसपतिवार का वरत करना शुरू कर दीजिए और मीठा जो है आप जरूर खाईएगा थोड़ा सा और मीठी ही वस्तुका आपको दान करना है हेमा सेट जुड़े हैं बहुत-बहुत स्वागत है आपका हेमा जी ये अपनी बिटिया गिरीशी का के बारे में पूछना चाहती है और ये कह रही है फैशन डिजाइनर इन्होंने किया है जौब अच्छी नहीं लग पा रही क्या उपाई करें देखिए हेमा जी आप अपनी बिटिया को जो फैशन डिजाइनिंग का उन्होंने कोर्स किया है उसमें लाब की प्राप्ती के लिए सवाचे से साड़े सात रत्ती तक का शुद एक पन्ना पहनाईए हो सके तो उनके वजन के बराबर हरा चारा किसी गौशाला में जरूर डालिए हरी वस्तूओं का दान कर दीजिए और बुदवार की शाम भगवान गणेश के ओम गंगन पते नमा या ओम गलोम गंगन पते नमा मंतर का 108 बार जाब करिए ऐसा लगातार साथ बुदवार करिये लाब की प्राप्ती अवश्य होगी तो मित्रो आज सुबच 6 वज कर 35 मिनट पर जो प्रशन आपने हमारी लाइव इस्टिमिंग के माध्यम से साजा किये उन सभी प्रशनों का हमने आपको जवाब दिया आज के वेशमें इतना ही और मित्रो जुड़े रहेगे जीनियूस के साथ दीजी इजाजत नमस्कार